नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी दूंगा सभी लॉ ग्रेजुएट्स के लिए, सभी लॉ स्टूडेंट्स के लिए एंड सभी एडवोकेट्स के लिए। ये क्वेश्चन आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है। एज अ इंटर्न के तौर पे बहुत लोग मुझे अप्रोच करते हैं कि सर हम आपके साथ इंटर्नशिप करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी एक तरीके से बेनिफिट मैं ये प्रोवाइड कराना चाहता हूं कि आपको घर बैठे ही मैं एज अ इंटर्नशिप के तौर पर आपको ऐसे क्वेश्चंस के जवाब देता रहूंगा, जिससे कि आपकी legal नॉलेज बढ़ेगी और एक सोसाइटी के अंदर भी आप एक अवेयरनेस के तौर पर ये जो नॉलेज है अपनी एक्सप्लोर और डिस्ट्रीब्यूट स्प्रेड कर पाओगे लोगों के बीच में। तो ये क्वेश्चन मेरे सामने आपके सामने ये है कि अगर कोई भी वाइफ होती है, यानी कि वाइफ को हम Daughter in Law भी बोल सकते हैं, तो वाइफ जो है क्या क्लेम कर सकती है कि मुझे अपनी mother in law की प्रॉपर्टी के अंदर, घर के अंदर राइट to reside का अधिकार दिया जाए under section number 17 of protection of women from domestic violence act 2005 के तहत क्या वाइफ के पास ये अधिकार होता है? अब बीच में जो हस्बैंड होगा, हस्बैंड बोलेगा कि भाई मैं अपनी जो प्रॉपर्टी की ये डिमांड कर रही है वाइफ, मैं इसका ओनर नहीं हूं, मेरी मम्मी के नाम पे प्रॉपर्टी है, अब ये मेरी मम्मी के नाम पे प्रॉपर्टी है तो भाई मैं कैसे जो है इस पर्टिकुलर अधिकार को अपनी वाइफ को दिला सकता हूं? अगर मैं ओनर होता तो मैं बोल भी सकता हूं यार वाइफ क्लेम कर भी सकती है अंडर सेक्शन नंबर 17। तो ये जो क्वेश्चन है, यहां पर हम वुमेन्स की राइट्स की तो बात करते हैं, लेकिन हमारे को एज अ हस्बैंड के तौर पे या एज अ मेल राइट के तौर पे भी एक बात करनी चाहिए। तो इसी वीडियो के अंदर मैं आपको ये पॉइंट के बारे में डिस्कशन दूंगा। इनफैक्ट जो अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का Landmark Judgment है, हमारे 2022 11 मार्च 2022 को रिलीज करा गया था, उसके बारे में मैं आपको ये समझाऊंगा। पूरे यूट्यूब पे आप सर्च कर लेना, आपको पूरे यूट्यूब पे ऐसी जानकारी कहीं पर भी नहीं मिलेगी। इनफैक्ट आप अगर एज अ लॉ स्टूडेंट या नए नए लॉ ग्रेजुएट हुए हो, किसी वकील के साथ में आप अपनी प्रैक्टिस करते हो, तो 100% वो भी आपको ऐसी जानकारी नहीं देंगे जो हर एक लॉ स्टूडेंट को होनी चाहिए। तो मैं आपके साथ हूं, तो मैं आपको ऐसी जानकारी देता रहूंगा। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर ऐसी क्वेश्चंस आपको लगातार बेसिस पे जानने हैं, अपनी पढ़ाई करनी है, जुडिशरी के एग्जाम्स क्रैक करने हैं, उसकी तैयारी करनी है, तो आप लोगों के लिए सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म है अनअकैडमी। अनअकैडमी के ऊपर अभी क्या है कि मैं भी एज अ प्लस एजुकेटर के तौर पर ज्वाइन हो चुका हूं। साथ ही में अनअकैडमी एक ऐसा आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि भाई अगर आपको अनअकैडमी पे ज्वाइन होना है ना, अपना पूरा सब्सक्रिप्शन लेना है, तो उससे पहले आप सेवन डेज का फ्री ट्रायल प्लस एजुकेशन का ट्राई करिए। अगर आपको पसंद आता है तो आप अपना एक साल वाला, छह महीने वाला, बारह महीने वाला या अट्ठारह महीने, चौबीस महीने, जो आपको प्लान सुटेबल लगता है अपनी जुडिशरी एग्जाम्स की तैयारी करने के लिए, ऐसे पर्टिकुलर लॉज के क्वेश्चंस को जानने के लिए, तो आप आगे प्रोसीड कर सकते हो। साथ ही में मैं भी अपना एज अ प्लस एजुकेटर आपको अपनी सर्विसेज दूंगा, हर एक पर्टिकुलर लॉ सब्जेक्ट आपको मैं पढ़ाऊंगा। और रिसेंटली अभी एक हमारा नया बैच भी लॉन्च होने जा रहा है 20 अक्टूबर को, बारह महीने की ड्यूरेशन के साथ में। और अभी रिसेंटली जो है 6 अक्टूबर को नया लिंकिंग, रेगुलर लिंकिंग बैच भी लॉन्च हुआ था, जिसमें आप लोग अप्रोच कर सकते हो। बट ये जो सेवन डेज का फ्री ट्रायल है ना, इसको अपॉर्चुनिटी को ग्रैब जरूर करिएगा। साथ में मैं भी आपको एक नई Maha Abhyas सीरीज के तौर पे 19 अक्टूबर से लेके 31 अक्टूबर तक रात के 9 बजे डेली बेसिस पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी Maha Abhyas सीरीज चलेगी। हम तीन एजुकेटर्स को मिलके आपको complete constitution, complete evidence, complete CrPC, आपको सारे के सारे हम एमसीक्यूज बेसिस पे 50-50 क्वेश्चन डेली बेसिस पे कराएंगे। अगर आप लोग इंटरेस्टेड होते हो तो आपको कोड यूज करना है SLG10, ये फ्री क्लास ज्वाइन करने के लिए, फ्री ट्रायल यूज करने के लिए। इसके बाद अगर आप बैच लेना चाहते हो तो आपको 10% डिस्काउंट लेना है, 10% डिस्काउंट आपको 100% मिलेगा मेरा कोड यूज करने पे SLG10। अब ये Maha Abhayas की सीरीज, फ्री ट्रायल, सब्सक्रिप्शन लेना है तो ये, और आपका कोई भी डाउट बनता है क्या, अगर आपको एक्सपर्ट से कोई डाउट चाहिए, सारे के सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे। Maha Abhayas की सीरीज के भी पर्टिकुलरली डेट वाइज आपको सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे, तो ज्वाइन जरूर करिएगा। कोड है मेरा SLG10, याद रखिएगा। अब हम जो है अपने टॉपिक को फॉरवर्ड करते हैं। यहां पर मैंने आपके सामने अभी क्वेश्चन पूछा था कि क्या वाइफ अपने mother in law की प्रॉपर्टी में रहने का अधिकार डिमांड कर सकती है under section number 17 of protection of women, protection of women from domestic violence act 2005 के तहत। भाई देखिए, इसका आंसर आता है नहीं कर सकती। क्यों? As per the supreme court की मैं बात करूं और पर्टिकुलरली एक हमारे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005 की मैं एक बात करूं तो वहां पर हमारे एक्ट में केवल और केवल ये छोटी सी बात लिखी हुई है under section number 2 S के तौर पे, section under section number 2 S के तौर पे ये कंप्लीट लिखा हुआ है कि वाइफ जो है क्लेम जब ही कर सकती है जब हस्बैंड का पास कोई ओनरशिप हो। हस्बैंड या तो उस पर्टिकुलर जॉइंट फैमिली में जो रह रहा है उस प्रॉपर्टी के अंदर अगर हस्बैंड के पास भी हिस्सा मिलेगा, जब wife right to settled settled का अंडर सेक्शन नंबर 17 की एप्लीकेशन फाइल करके जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के पास में जब वो अपना राइट क्लेम कर सकती है, या फिर अगर वो हस्बैंड के साथ कोई किराए पे रह रही है, किराए पे रह रही है तो वहां पर वाइफ का भी अगर रेंट एग्रीमेंट उसके अंदर आता है तो यहां पर वाइफ क्लेम कर सकते हैं राइट टू सेटल्ड। हस्बैंड के पास कोई अधिकार नहीं है कि वो अपनी वाइफ को बाहर निकाल दे, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं कि प्रॉपर्टी जो है अभी सास के नाम पर है, सास ने अभी अपनी प्रॉपर्टी में कोई भी विल अभी अपनी लिखित में कुछ नहीं लिखा हुआ, विल भी नहीं बनाई है। इनफैक्ट जो विल है वो एग्जीक्यूशन में जब आएगी, जब mother in law की जब डेथ हो जाती है, जब आ, जो है एग्जीक्यूशन में आएगी। अभी अगर मैं करंटली बात करूं तो ओनर कौन है उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का? हमारी कौन है? mother in law है, यानी कि मां है, हस्बैंड की मां है। अब उस केस के अंदर जब वाइफ शादी होके अपने घर में आई है, यानी डॉटर इन लॉ के डॉटर इन लॉ जो है वो शादी करके ब्याह के जो है अपनी mother in law के घर पे आई है, यानी कि अपनी सास के घर पे आई है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वाइफ बोलेगी कि भाई अब तो मेरा शेयर हाउस होल्ड के तौर पे एज अ राइट मेरा जनरेट हो गया है। भाई राइट जनरेट जब ही होता है जब आप जो है अपना हस्बैंड की प्रॉपर्टी का कोई ओनरशिप होता है, कोई रेंटेड एग्रीमेंट में आप रहते हो, रेंट रेंट के अंदर रहते हो, तो वहां पे भी आपका लिखित में रेंट एग्रीमेंट में नाम होना जरूरी है कि हाँ ये पति है और ये पत्नी है, दोनों यहां पे रहते हैं, दोनों के नाम पे रेंट एग्रीमेंट होता है। तो अगर ऐसी सिचुएशन आती है तब वाइफ क्लेम कर सकती है। अब अगर हस्बैंड ओनर ही नहीं है और तो उस केस के अंदर सॉरी यहां पे क्लेम करा नहीं जा सकता। ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट हमारे पर्टिकुलर सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में, जजमेंट का नाम है Archana G dot Khandelwal versus Rajesh Balkrishna Menon 2022 supreme court 11 मार्च 2022 को यह जजमेंट हमारा रिलीज करा गया था। अगर मैं पर्टिकुलर पॉइंट्स की बात करूं, अगर कंटेंट्स की बात करूं, तो क्रक्स के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर जजमेंट में एक क्लीन शब्दों में बोला था, the issue of accommodation in a domestic violence dispute between husband and wife shall not affect the landlord's right to get the possession of his property. Wife can not claim residence at the landlord's house. His relationship with the tenant is based on the rent agreement. जैसे मैंने बताया कि जो इसकी राइट uh, मांगने का अधिकार होगा सेटल्ड का, राइट टू सेटल का, वो डिपेंड करता है कि लैंडलॉर्ड का रिलेशनशिप कैसा है। अब अगर मैं mother in law and and daughter in law का डिस्प्यूट की मैं बात करूं तो उसमें भी हमारा एक केस आता है जिसका केस का नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट केस है, आप इसको uh, अपनी कॉपीज में नोट डाउन भी कर सकते हैं। इसमें भी पर्टिकुलर हाई कोर्ट ने ये अपना करंट तौर पे बोला था कि नहीं, वाइफ के पास कोई अधिकार नहीं है, वाइफ जब भी क्लेम कर सकती है सेक्शन नंबर 17 की एप्लीकेशन फाइल करके, उस टाइम पे जब हस्बैंड ओनर हो, ओनर ओनरशिप हो, या आने वाले टाइम में कुछ ओनरशिप आ जाए, जैसे जॉइंट प्रॉपर्टी के अंदर होता है ना कि ये हिस्सा पर्टिकुलर इस फैमिली का है, ये पर्टिकुलर हिस्सा इस फैमिली का है, बुआ चाची नाना नानी वगैरह वगैरह, जो भी कोई हमारा पर्टिकुलर पॉइंट आता है। तो आपको अगर ये पॉइंट समझ में आ गया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताइएगा। और भी हमारे बहुत सारे केसेज हैं रेलिवेंट। अगर मैं बात करूं यहाँ पे आ, हमारे पर्टिकुलर पॉइंट्स में कौन कौन से सेक्शंस आते हैं, सबसे पहली बात शेयर हाउस होल्ड हमारा सेक्शन आता है, section number two S of D Y act 2005। और अगर दूसरे में एप्लीकेशन फाइल करने की बात करूँ सेक्शन नंबर 17 ऑफ हमारा डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005। ये तो पर्टिकुलर सेक्शंस होते हैं। और केस लॉज मैंने आपको बता दिया 2022 का सुप्रीम कोर्ट का भी एंड हाई कोर्ट का भी पर्टिकुलर अभी लेटेस्ट ये 2015 का पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का। अगर कोई भी कंफ्यूजन क्लैरिफिकेशन आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। अगर आप लोग ऐसी डेली टिप्स जानना चाहते हैं एज अ Lawyer के तौर पर, एज अ इंटर्नशिप के तौर पर, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। आपका जो जैसा भी रिस्पॉन्स होगा उसी के बेसिस पे आगे मैं और क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आऊं, जिससे कि प्रैक्टिकल लाइफ में आपको पता होने चाहिए, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को शेयर करना, उसी से ही पता लगेगा कि आप कितने इंटरेस्टेड हो। तो ऐसी डेली अपडेट्स जानने के लिए आप मुझे फॉलो करते ही है। हम मिलते हैं हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। थैंक यू, धन्यवाद।